उमरा यात्रा के लिए दुर्ग रेलवे स्टेशन से रवाना हुआ उमरा यात्रियों का जत्था। इस अवसर पर पुरुष महिला सहित करीब 35 लोग हुए रवाना।
हज की पवित्र यात्रा के जैसे ही उमरा यात्रा के लिए गुरुवार को दुर्ग रेलवे स्टेशन से करीब 35 लोगों का एक जत्था मुंबई के लिए रवाना हुआ, जिसमें महिला और पुरुष दोनों शामिल रहे। बता दें कि मुस्लिम समाज में हज यात्रा को बहुत मुकद्दस और पवित्र माना जाता है। उसी तरह उमरा की यात्रा की जाती है, जिसमें बहुत से धार्मिक स्थलों की जियारत के साथ ही खाने काबा का तवाफ़ भी किया जाता है, जिसे बहुत से धार्मिक स्थलों की जियारत के साथ ही खाना ए काबा का तवाफ़ भी किया जाता है। इसी कड़ी में दुर्ग से उमरा के लिए मोहम्मद अली, रफ़िया बेगम, शाहजहां बेगम, मोहम्मद इरफान गहलोत, मोहम्मद सलीम देवंदिया, सैयद फारूक अली, सिद्दीक सोलंकी, नौशीन गहलोत, शमा गहलोत सहित अन्य रवाना हुए। इनकी मुंबई से फ्लाइट 19 नवंबर की शाम जद्दा के लिए उड़ान भरेगी और इसके साथ ही इनकी वापसी 4 दिसंबर को जद्दा से हैदराबाद पहुंचेगी।
आज हम लोग सिब्तैनी टूर ट्रेवल्स के जानिब से सलीम भाई के मार्फत मैं हम लोग आज 11 लोग उमरा के लिए निकल रहे हैं। दुर्ग से हम लोग 11 लोग हैं और भी जगह से तमाम लोग हैं, जैसे राजिम से है, रायपुर से है, bhilai से है, खैरागढ़ से है। आ, हम लोग तकरीबन पचपन लोग हैं हम लोग उमरा के लिए। और आज हमारी रवानगी यहाँ से दुर्ग से हो रही है मुंबई के लिए और मुंबई से हमारी 19 तारीख को सवा चार बजे फ़्लाइट है। ये हमारा पंद्रह दिन का उमरा का सफ़र रहेगा और पंद्रह से सोलह दिन का लगभग रहता है। वापसी हमारी छः दिसंबर को हम लोग वापसी अपने दुर्ग अपने शहर पहुँच जाएंगे।
ग्रैंड ACN news के लिए दुर्ग से नसीम फारूकी की report.